तो WWE ने 2024 की टॉप 10 शॉकिंग मोमेंट्स को शेयर किया है, जिसको देखकर भाई मैं बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हूं। तो नंबर वन पर यहाँ पर WWE ने रखा है डेमियन प्रीस्ट के money in the bank cash in को, जो कि रेसलमेनिया में किया था। उसके बाद रॉक का कोडी रोड्स को थप्पड़ मारना, लिव मॉर्गन का किस करना डोमिनिक मिस्टीरियो को, सीएम पंक का कॉस्ट करना ड्रू मैकेंटायर के साथ, क्लैश एट the castle में अंडरटेकर का चोक स्लैम लगाना रॉक को रेसलमेनिया 40 में, व्हाइट सिक्स का WWE में आना, चैड गेबल का टर्न करना सैमी जेन के ऊपर, डैमेज कंट्रोल का टर्न बेली के ऊपर, और बाकी की दो मोमेंट्स भी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो मुझे अजीब बात ये लग रही है भाई, क्या सच में ये टॉप टेन की लिस्ट है? पता नहीं भाई WWE ने कौन सा सस्ता नशा फूका था जब इस लिस्ट को निकाला है। भाई मतलब क्या Roman reigns का हारना, कोडी रोड्स का स्टोरी फिनिश करना कोई शॉकिंग मूवमेंट नहीं थी क्या? मतलब भाई डैमेज कंट्रोल का बेली पर टर्न करना बड़ी बात होगी, Roman reigns के तेरह दिनों का टाइटल रेन एंड करना ये तो एक लल्लू सी बात है फिर। वाह भाई क्या बात है, इस बात के लिए तो भाई WWE को सल्यूट करना बनता है, अच्छा वाला नहीं बुरा वाला। बाकी आप बताओ क्या आप इस लिस्ट से सेटिस्फाइड हो या फिर आपके हिसाब से कौन सी ऐसी मूवमेंट है जो कि टॉप पर होनी चाहिए थी। इसी के साथ फाइनली Shane McMahon AEW को ज्वाइन कर चुके हैं, साथ ही साथ रॉक Summerslam में रिटर्न आने वाले हैं। तो सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखना। तो स्वागत है आपका रेसल मस्ती के एपिसोड नंबर 129 में। तो जो भी नए बंदे आए हैं चैनल पर, फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
अबे साले।
आई मीन इस वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रॉक के बारे में। तो भाई रॉक रेसलमेनिया 40 के बाद से WWE से टाइम ऑफ लेकर चले गए थे हॉलीवुड में अपना काम करने के लिए मूवी का। तो कुछ दिन पहले अब एक न्यूज निकल कर आई है, एक रिपोर्ट निकल कर आई है कि रॉक ने अपनी मूवी जो कि द स्मैशिंग मशीन थी उसकी जो शूटिंग है उसको खत्म कर लिया है एंड अब रॉक फ्री हो चुके हैं हॉलीवुड से। तो यहाँ पर भाई रॉक की एक पॉसिबिलिटी निकल कर आ रही है कि रॉक रिटर्न आ सकते हैं WWE में, और कुछ दिन बाद भाई Summerslam भी होने वाला है जहां पर ऑलमोस्ट पचास साठ हजार लोग आने वाले हैं। तो ये एक परफेक्ट जगह हो सकती है रॉक के रिटर्न के लिए। लेकिन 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 भाई यहाँ पर तो Roman reigns रिटर्न आने वाले हैं। तो देखो अब यहाँ पर एक ट्विस्ट बन चुका है, मतलब कि पहले Roman reigns का रिटर्न के हंड्रेड परसेंट चांसेस थे एंड अब Roman reigns के रिटर्न के साठ परसेंट चांसेस एंड रॉक के फोर्टी परसेंट चांसेस हैं। अगर आपको अब ऐसा लग रहा है कि भाई दोनों ही रिटर्न हो सकते हैं तो भाई ऐसी बेवकूफी WWE कभी भी नहीं करेगी, क्योंकि भाई ये दोनों रिटर्न बहुत बड़े रिटर्न है और ये दोनों रिटर्न एक ही शो के ऊपर बिल्कुल भी नहीं हो सकते, क्योंकि इससे भाई Roman reigns के रिटर्न के ऊपर भी इफेक्ट पड़ेगा और रॉक के रिटर्न के ऊपर भी इफेक्ट पड़ेगा। और WWE को सिर्फ एक मूवमेंट ही चाहिए होती है हाईलाइट करने के लिए, तो यहाँ पर दो मूवमेंट्स जो है वो खराब हो सकती है WWE के लिए। तो बाकी आप बताओ कि Summerslam के अंदर भाई कौन सा रिटर्न होना चाहिए एग्जैक्टली, Roman reigns का रिटर्न या फिर The Rock का रिटर्न। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि बहुत बड़ी शॉकिंग चीज के बारे में। तो कल Twitter पर बहुत बवाल मच गया भाई जब से ये वाली फोटो वायरल हुई है, जो कि आप स्क्रीन पर देख भी सकते हो। तो इस फोटो के अंदर बेसिकली हमें टोनी खान देखने को मिल रहे हैं। अगर आप लेफ्ट साइड में थोड़ा सा देखो तो भाई यहाँ पर एक बंदा स्पॉट हो रहा है और ये कोई और नहीं है बल्कि विंस मैकमैन का छोटा मैकमैन मतलब कि Shane McMahon है। तो किसी एयरपोर्ट में इन दोनों की भाई प्राइवेट मीटिंग हुई थी और भाई जब मैंने इस फोटो को देखा ना तो जो मुझे काफी ज्यादा शॉकिंग लगी, क्योंकि भाई मैकमैन का अगर हम पूरा बैकग्राउंड देखें तो भाई वो WWE से ही बिलोंग करते हैं। तो फाइनली यहाँ पर Tony Khan and Shane McMahon के बीच जो बातचीत है वो कंप्लीट हो चुकी है और इनके बीच जो यहाँ पर डील वगैरह हुई होगी वो भी यहाँ पर डेफिनेटली हो चुकी है। अब वो दिन ज्यादा दूर नहीं है जब हमें Shane McMahon officially All Elite Wrestling की रिंग के अंदर देखने को मिलेंगे। अब ऐसा लग रहा है कि भाई अब डब्ल्यू डब्ल्यू वर्सेस एईडब्ल्यू का वॉर होगा। बाकी आप बताओ कि आप क्या कहना चाहोगे Shane McMahon के बारे में। अगर आप मेरे से पर्सनली चैट में बात करना चाहते हो तो आप मेरे Instagram पर आ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।